Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में आप जानेंगे Diane 35 टैबलेट के बारे में। इस टैबलेट के क्या कॉम्बिनेशन होते हैं, क्या क्या यूजेस होते हैं, इसके साथ ही इस टैबलेट का डॉक्टर आपको क्यों सलाह देते हैं। सो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। इसके साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ज़रूर एक्टिव कर दें, जिससे आने वाले सभी यूज़फुल वीडियोज़ की अपडेट आपके पास तक पहुंचती रहे। और प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दें। फ्रेंड्स, हम Diane 35 टैबलेट की बात कर रहे हैं आज इस वीडियो में। तो ये टैबलेट एक जो कि बहुत ही यूज़फुल टैबलेट है, खास करके उनके लिए जिन्हें PCOD, PCOS जैसी कंडीशन है। PCOS, PCOS जो कि एक डिसीज़ नहीं होती है, जबकि एक हार्मोनल इम्बैलेंस की समस्या होती है। PCOS मतलब पॉलिसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम, जिसमें बहुत ज़्यादा बॉडी में हेयर ग्रोथ हो जाती है, एक्ने हो जाते हैं, इरेगुलर पीरियड्स हो जाते हैं। ये जो Diane 35 टैबलेट है, एक ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स की तरह ही इसका यूज़ होता है। लेकिन अगर आपके पीरियड इरेगुलर होते हैं तो आपको इस टैबलेट को डॉक्टर प्रेस्क्राइब करते हैं। बेसिकली थ्री मंथ के लिए इस टैबलेट को आपको लेना होता है, क्योंकि जब आप इस टैबलेट को लेते हैं तो हाँ, जब तक आप इस टैबलेट को यूज़ करते हैं तो आपको कंसीव नहीं होता है, लेकिन जो आपके हॉर्मोन्स इम्बैलेंस की प्रॉब्लम होती है, इसके साथ साथ जो पीरियड इरेगुलरिटी होती है, उसमें काफ़ी ज़्यादा आपको बेनिफिट मिलता है, बहुत ज़्यादा आपके लिए यूज़फुल होती है। इस टैबलेट को आप खाने के पहले, खाने के बाद किसी भी समय यूज़ कर सकते हैं, लेकिन एक बात का ध्यान रखना होता है कि कोई भी टैबलेट हो उसको सेम टाइम एवरीडे ही आपको यूज़ करना होता है, जो कि आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देती है। इसके साथ ही फ्रेंड्स, आपकी जो ये टैबलेट्स होती है इसको दिन में एक बार ही लेना होता है, लेकिन इस बात का ध्यान रखना होता है कि ये हार्मोन्स टैबलेट्स होती हैं तो आपको सीक्वेंस से ही इस टैबलेट को लेना होता है। आपको इसका सीक्वेंस नहीं बिगाड़ना होता है, आपको एक एक करके एक सीक्वेंस वे पे ही इस टैबलेट को यूज़ करना होता है मोस्ट बेनिफिट के लिए। ये टैबलेट जो है इसके कोई कॉमन कुछ साइड इफ़ेक्ट होते हैं, जो आपके जैसे स्टमक पेन हो सकता है, headache, weight gain, breast pain जैसी कुछ छोटी मोटी समस्याएँ हो सकती हैं, लेकिन अगर सीरियस कोई प्रॉब्लम है तो आप डॉक्टर को कंसल्ट कर सकती हैं। इसके साथ ही फ्रेंड्स, अगर आपको प्रॉब्लम पीरियड में स्पॉटिंग होती है, खुलकर पीरियड नहीं होते हैं, तो ये टैबलेट काफ़ी अच्छी है। आपके जो इरेगुलर पीरियड साइकिल होते हैं उसके लिए भी ये टैबलेट काफ़ी यूज़फुल है। आपके पीरियड साइकिल को रेगुलर और मेंटेन करने के लिए। बेसिकली ये टैबलेट पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम के केसेस में ही डॉक्टर आपको प्रेस्क्राइब करते हैं, क्योंकि क्योंकि जो फीमेल सेक्स हार्मोन्स होते हैं एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन, जैसे हार्मोन्स का बैलेंस जब आपकी बॉडी में बिगड़ जाता है तो महिलाओं को छोटी छोटी सी बहुत सारी समस्याएँ हो जाती हैं। तो अगर आपको इसके मोस्ट बेनिफिट चाहिए तो आप इस टैबलेट को बिल्कुल भी स्किप ना करें और थ्री मंथ तक आपको इस टैबलेट को रेगुलर लेना होता है। अगर आपको PCOD, PCOS जैसी प्रॉब्लम है। इसके साथ ही इस टैबलेट को जब डॉक्टर आपको प्रेस्क्राइब करते हैं तो कुछ और भी टैबलेट्स वो आपको दे सकते हैं जो कि इसके साथ ही होते हैं और इसके साथ दी जाती है, जिससे कि आपकी जो PCOS की समस्या है, जो सिस्ट की समस्या है, वो बहुत जल्दी ठीक होती है। इसके साथ ही फ्रेंड जो PCOD, PCOS की समस्या है ये आजकल बहुत ही कॉमन हो गई है। ये 10 में से आपको चार महिलाएँ ज़रूर देखने को मिलेंगी जो कि PCOD, PCOS जैसी प्रॉब्लम से ग्रसित हो जाती हैं। तो उसके लिए आप डॉक्टर का treatment ले सकते हैं, इसके साथ साथ अपनी Life रूटीन भी चेंज कर सकते हैं। अगर आप अपनी Life को एक हेल्दी Life स्टाइल में कन्वर्ट करेंगे तो PCOS और PCOD जैसी प्रॉब्लम आपको चुटकियों में आप उसे ठीक कर सकते हैं। क्योंकि जो PCOD, PCOS की प्रॉब्लम है एक हार्मोन्स इम्बैलेंस की समस्या होती है जो कि अपने आप हो जाती है और इसके साथ ही अपने आप ठीक भी हो जाती है। क्योंकि अगर आप अपनी Life स्टाइल में थोड़े से चेंजेस कर लेते हैं तो आप इसको खुद भी ठीक कर सकते हैं। जैसे आपको सनबाथ लेना है डेली और इसके साथ से आपको मॉर्निंग वॉक करने हैं। अगर आप मॉर्निंग वॉक नहीं कर पाते हैं तो आप इवनिंग वॉक में करिए, या मतलब आपकी Life रूटीन में एक्सरसाइज इंक्लूड होनी चाहिए, आपको वर्क में आपको इंक्लूड होना चाहिए, आपको एक लेजीनेस Life स्टाइल नहीं रखनी है। क्योंकि PCOS और PCOD जैसी प्रॉब्लम में वेट गेन भी बहुत रैपिडली होता है, वेट गेन की प्रॉब्लम होती है, जिससे ये समस्या और भी ज़्यादा बढ़ती चली जाती है। इंसुलिन की प्रॉब्लम होती है तो आपको मीठा भी अवॉइड करना है। मीठा इंसुलिन की प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए आप मेथी दानों को भी यूज़ कर सकते हैं, दालचीनी को भी यूज़ कर सकते हैं। कुछ घरेलू नुस्खे होते हैं, आप उनको भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जो इस टैबलेट के यूजेस होते हैं वो काफ़ी इफ़ेक्टिव होते हैं। तो अगर आपको PCOD, PCOS की प्रॉब्लम है तो आप इसे ले सकते हैं। इसके साथ ही एक ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल है, तो अगर आप कंसीव नहीं करना चाहते हैं तो उस केस में भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी डॉक्टर के द्वारा काफ़ी ज़्यादा प्रेस्क्राइब की जाने वाली ये टैबलेट होती है। अगर हम इसके प्राइस की बात करें, कॉस्ट की बात करें तो इसका कॉस्ट लगभग ढाई सौ के आसपास ये टैबलेट आपको मिल जाती है, कहीं कहीं कम भी मिल सकती है। ये डिपेंड करता है कि अगर आपको डिस्काउंट मिलता है तो आपको कुछ कम प्राइस की भी पड़ सकती है। लेकिन कुछ बातों का आपको ध्यान रखना है कि आप कोई भी treatment लें, इस बात का मैं आपको अपने हर वीडियो में सुझाव देती हूँ, सलाह देती हूँ कि आप कोई भी treatment लें, खास करके PCOD और PCOS के लिए, तो आपको साथ-साथ में अपनी लाइफ स्टाइल को भी चेंज करना होगा। आपको अपनी डेली लाइफ स्टाइल भी अच्छी करनी होगी, कि हेल्दी लाइफ स्टाइल आपको जीना होगा। ख़ास करके आपको एक वर्क रूटीन, वर्कआउट ज़रूर करना है। अगर आप वर्कआउट नहीं करेंगे नहीं तो आप चाहे जितना कॉस्टली treatment ले लें, चाहे जिस एक्सपर्ट से आप कंसल्ट करने, आप PCOS और PCOD की प्रॉब्लम से छुटकारा नहीं पा सकते हैं जब तक कि आप खुद की लाइफ को ठीक नहीं करेंगे। इसके साथ ही फ्रेंड, जो PCOD और PCOS की प्रॉब्लम है, इसमें बहुत सारी महिलाओं को इनफर्टिलिटी भी फेस करनी पड़ती है, क्योंकि जो आपकी ओवरीज़ होती है उसमें एक हेल्दी एग बन ही नहीं पाता है, जिस कारण से आपको कंसीव करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, क्योंकि वहाँ ओवरीज़ में जो पहले से छोटी-छोटी सी सिस्ट होती हैं वो एक अवरोध उत्पन्न करती हैं आपके लिए एक हेल्दी एग को बनाने में, क्योंकि महिलाओं के पीरियड के दूसरे दिन से छोटे-छोटे से फॉलिकल्स बनना शुरू हो जाते हैं, जो कि लास्ट तक मिड पीरियड तक आपके जो मिड साइकिल होता है एक हेल्दी ओवम बन के तैयार हो जाता है। तो सिस्ट होने के कारण ऐसी प्रोसेस नहीं हो पाती है, जिस कारण से आप एनोवुलेट होती हैं और आपका ओवुलेशन भी टाइम पे नहीं होता है, एग भी रैप्चर नहीं होता है। तो कंसीव करने में बहुत ज़्यादा समस्या देखी गई है PCOD और PCOS के केसेस में। तो आप treatment लीजिए, इसके साथ ही अपनी लाइफ स्टाइल को चेंज कीजिए और प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोगों के लिए ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाती रहूँ। So please like and share ज़रूर करें, अपने दोस्तों को शेयर करें।